दोस्तों, IPL के इतिहास की सबसे काम्याब टीमों में शामिल चन्नेई सुपर किंग्स की टीम ने ग्यारवी बार इस लीग में हिस्सा लिया आप तक के 10 सीजन में वो हर बार प्लेओफ में जाने में काम्याब रही है हलाकि इस साल शुरुवात सही विवादों में घिरी रही चन्नेई सुपर किंग्स लीग के इतिहास में पहली बार ना सिर्फ प्लेओफ में जाने में नाकाम रही बलकि प्लेओफ की रेस से बाहर होने वाली भी पहली टीम बनी टीम के इस प्रदर्शन से सभी खिलाडी दुखी है ऐसे में धोनी की पतनी साक्षी ने एक भावब पोस्ट लिखकर टीम को सहारा देने की कोशिस की साक्षी ने एक तस्वीर शेर की है जिसमें एक कविता लिखी हुई है कविता में लिखा है यह सिर्फ एक गेम है कोई भी हारना नहीं चाहता लेकिन सभी जीत नहीं सकते कुछ लोग जीतते हैं तो कुछ लोग हार जाते हैं कुछ लोग कुछ खो देते हैं लेकिन यह सिर्फ एक खेल है जहां एक और एक दिल जीत का जश्न मना रहा है वहीं दूसरा तूट रहा है इतने साल गुजर गए हमने कुछ बहुत बड़ी जीत भी देखी है और हार भी अपनी भावनाओं को खेल भावना पर हावी मत होने देना आप तब भी विजेता थे आप अब भी विजेता हैं असली योध्धा लड़ने के लिए ही पैदा होते हैं वे हमारे दिमाग और दिल में हमेशा सुपर किंग्स बन कर रहेंगे चैन्नेई सुपर किंग्स ने रवी वार को खेले गए मुकाबले में रोयल चेलेंजर्स बैंगलोर को आठ विकेट से मात देकर टूनामेंट में बारा मैचों में अपनी चौथी जीत दर्ज की हाला कि टीम आठ अंकों के साथ अंक तालिका में सबसे निची यानि आठ वे पाइदान पर है मगर राजरसान की मुंबई पर जीत ने धोनी की टीम को टूनामेंट से बाहर कर दिया है महेंदर सिंग धोनी की अगुआई में चेन नई सूपर किंग्स ने रिकॉर्ड आठ बार इंडियन प्रिमियर लिग के फाइनल में जगे बनाई है जबकि तीन बार ये टीम आईपियल चेंपियन बनने में भी काम्याब रही है